हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है my recipes की किचन में। आज हम बना रहे हैं बिल्कुल मार्केट स्टाइल kalakand की रेसिपी और ये बहुत ही टेस्टी है और बहुत इजी स्टेप्स में हमने बनाई है। और इसकी जो मैंने टिप्स आपके साथ में शेयर कर रही हूँ उसे ज़रूर फॉलो करें तो बिल्कुल आपकी भी kalakand की रेसिपी सेम ऐसी ही बनेगी। और अगर रेसिपी मेरी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें और और भी नई रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं kalakand की रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो लीटर दूध। मैंने गैस ऑन कर दी है और उसके ऊपर पतीला रख के हमने उसमें दूध डाल दिया है और दूध को हमें बॉईल करना है। और जब भी आप कोई मिठाई बनाते हैं तो उसे आप बिल्कुल फुल फैट जो मिल्क मिलता है मार्केट में वही यूज़ करना है। उससे हमारी जो मिठाई है ये बहुत टेस्टी बनती है और बहुत अच्छी से बनती है और सेट भी आप करेंगे तो बहुत अच्छे से सेट कर ले कर सकते हैं उससे। तो यहाँ जो दूध है ये अच्छे से बॉईल हो रहा है। तो हम यहाँ पे जो हाई टू जो मीडियम फ्लेम है उस पर हमें दूध को बॉईल करना है। तो हम इसे लगातार बॉईल कर रहे हैं और इसके जो किनारे पे जो मलाई लग जाती है उसे स्क्रैच करके निकाल लेना है। जब भी इस तरीके से उफान आता है ऊपर दूध का तो ये जो उबाला आने के बाद में हमें इस तरीके से इसे लगातार घुमाते रहना है और जो किनारों पे लगी मलाई है इसे स्क्रैच करके निकालते रहना है। इससे जो होता है कि दूध जो होता है वो अच्छे से गाढ़ा बनता है और मलाई मिक्स होती जाएगी तो उतना ही दूध अच्छे से गाढ़ा बनते जाएगा। और धीरे धीरे आप देख सकते हैं दूध का कलर चेंज हो गया है और दूध बहुत घट गया है अभी। तो हमें इसे और थोड़ा सा घटा लेना है। तो और पाँच मिनट के लिए हम इसे अच्छे से बॉईल होने देते हैं और इसे घटने देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं दूध का कलर बहुत अच्छे से चेंज हो गया है और अभी काफ़ी धीरे धीरे गाढ़ा सा होते जा रहा है ये। तो यहाँ दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब हमने नींबू को हाफ ले लिया है और उसका हमने थोड़ा थोड़ा रस कर इसमें डालते चलना है। हमने एक साथ पूरा नींबू नहीं निचोड़ना है, पाँच छः बूंद पाँच छः बूंद करके ही हमें इसमें नींबू का रस डालते रहना है और इसे लगातार इसी तरीके से चलाते रहना है। और यहाँ आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा रस डाल दिया और वापस इसे लगातार चलाते रहना है। इससे जो होता है कि ये जो दूध जब गाढ़ा होता है और हम नींबू का रस ऐड करते हैं तो जो इसमें दूध के जो दाने होते हैं ये बहुत अच्छे बनते हैं। तो हमें दूध के जो दाने हैं वो बनाना है, इसीलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध जो रस है दूध में ऐड कर रहे हैं और इसे लगातार घुमाते रह रहे हैं। तो इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे। यहाँ हम सिर्फ आधा नींबू यूज़ कर रहे हैं, हमें बहुत नींबू के रस की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आधा नींबू ही हमें सफिशिएंट है।
तो आप देख सकते हैं ये दाने पड़ना शुरू हो गए हैं और जब दाने पड़ना शुरू हो जाते हैं उसके बाद में हमें नींबू के रस की ज़रूरत नहीं है, इसलिए नींबू का रस यूज़ नहीं करना है। और दूध को हम लगातार इसी तरीके से चलाएंगे। ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे शक्कर। जब दाने अच्छे से पड़ जाते हैं उसके बाद में ही इसमें शक्कर ऐड करनी है। तो हमने शक्कर ऐड आधा कप ली है और उसे हमने थोड़ा थोड़ा ऐड करना है। तो पहले हमने आधी शक्कर ऐड की है, उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और किनारे में जो मलाई लगी है उसे भी स्क्रैच करके निकालते रहना है। तो शक्कर अच्छे से मिल गई है और बची हुई शक्कर को भी हमने इसमें मिक्स कर लिया है। और इस वक्त हमने जो फ्लेम है इसे हाई रखा है क्योंकि शक्कर जो होती है ये अपना पानी रिलीज़ करती हैं। और अब हमने इसमें डाल दिया है घी। तो मैंने एक चम्मच घी यूज़ किया है इसमें। जब शक्कर जो है अपना पानी रिलीज़ करती हैं उस वक्त में ही हमें इसमें घी ऐड करना है। इससे होता है इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी बनती है। और अभी हमने एक कोई भी आप प्लेट ले सकते हैं, जिस बर्तन में भी आप कलाकंद सेट करना चाहते हैं उसमें आपने थोड़ा सा घी लगा लेना है। तो यहाँ मिश्रण काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसे और थोड़ा सा गाढ़ा होने देंगे, इसके बाद सेट करने के लिए डिब्बे में निकाल लेते हैं। तो ये थोड़ा सा अच्छे से और गाढ़ा कर लिया, उसके बाद में हमने डिब्बे में निकाल लिया है। और अब इसे इस तरीके से टैप करेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और एक कपड़ा लिया है, थोड़ा मोटा सा कपड़ा लेना है और उसे इस तरीके से हमने इसे बंद करके रखना है डिब्बे को। तो मैंने एक कपड़े में बंद कर लिया और वापस एक और मैं किचन जो टॉवेल होता है वो लिया है और उसमें भी हमने इसे अच्छे से बंद कर लिया। ऐसा करने से इसकी जो गर्माहट होती है वो कलाकंद को बीच में से डार्क बनाती हैं। और मैंने और थोड़े से गर्म रहना चाहिए इसलिए इसे मैंने अवन में रखा है। सिर्फ मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए अवन में रखूँगी, उसके बाद निकाल लेंगे। और बाहर रखने के बाद जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा उसके बाद में ही इसे मैंने डीमोल्ड कर लिया है। और जब इसे हमने निकाल लिया है प्लेट में और इसे चाकू से कट कर रहे हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से कट कर लिया है। और ये इस तरीके से जो बीच में से ब्राउन बनता है, ये हमने जो गर्माहट इसमें बनाई है या ढक कर, ये उसी वजह से अच्छे से आ, ये इसमें ब्राउननेस आ गया है। और अब इसे गार्निश कर रहे हैं। जो नारियल का पूरा होता है उसमें मैंने थोड़ा सा कलर मिक्स किया और उससे इसे गार्निश कर लिया और प्लेटिंग कर ली है। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें और और भी नई रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.